जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sikandar classes पर। आज हम क्लास टेंथ के संस्कृत का सेट नंबर वन लेकर आए हैं, जो कि V.V.I ऑब्जेक्टिव है, एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं, देर न करते हुए शुरू करते हैं। यदि आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, कूटनिम्ताख्य, कूटनिम्ताख्य काव्य के कवि कौन है? कूटनिम्ताख्य कवि के काव्य के कवि कौन हैं? दामोदर गुप्त हैं। कौन है सर? दामोदर गुप्त हैं, दामोदर गुप्त हैं। चलिए अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं, दूसरा नंबर क्वेश्चन। कर सिखों के दसवें गुरु कौन है? दसवें गुरु, दसवें गुरु कौन है? कौन है सर? जरा फटाफट बताइए तो। तो गुरु गोविंद सिंह। कौन है? गुरु गोविंद सिंह। कौन है? गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह। चलिए तीसरा नंबर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, आप लोग फटाफट इसका जवाब दे दीजिए। करा पाटलिपुत्र किस राज्य की राजधानी है? पाटलिपुत्र है ना सर, वो किस राज्य की राजधानी है? तो बिहार का। किसका है? बिहार की। किसका है? बिहार की। किसकी है? बिहार की। चलिए आगे बढ़ते हैं, चौथा नंबर क्वेश्चन, किसके काल में पटना के नाम पाटलिग्राम था? किसके काल में पटना का नाम ही क्या था? पाटलिग्राम था, पाटलिग्राम था। तब बुद्ध काल में। किसके काल में सर? बुद्ध काल में, बुद्ध काल में। चलिए आगे बढ़ते हैं, पांचवा नंबर क्वेश्चन, करा यूनान का राजदूत कौन था? यूनान का जो राजदूत था ना, वह कौन था? तो मेगास्थनीज। कौन था सर? मेगास्थनीज था, मेगास्थनीज था। चलिए आगे बढ़ते हैं, छठा नंबर क्वेश्चन, महावीर मंदिर कहाँ स्थित है? महावीर मंदिर कहाँ स्थित है? कहाँ है सर? पटना में। कहाँ है? पटना में। चलिए आगे बढ़ते हैं, सातवां नंबर क्वेश्चन, करा पाटलिपुत्र में किस महापुरुष का जन्म स्थलीय है? मतलब पाटलिपुत्र में किस महापुरुष का जन्म हुआ था? किस महापुरुष का जन्म हुआ था?
किसका हुआ था सर? गुरु गोविंद सिंह। किसका हुआ था? गुरु गोविंद सिंह। चलिए आगे बढ़ते हैं। आठवां नंबर क्वेश्चन, किस काल में पटना नाम प्रसिद्ध हुआ? किस काल में जो पटना बहुत अधिक प्रसिद्ध हुआ, प्रसिद्ध हो गया? तो किस काल में सर? पटना किस काल में? तो मध्यकाल में, मध्यकाल में। चलिए आगे बढ़ते हैं। नौवां नंबर क्वेश्चन करा अनोर अनियान महतो महियान कह, अनोर अनियान महतो महियान कह माने कौन है? मतलब अणु से भी छोटा और महान से भी महान कौन है? तो कौन है सर? जरा जवाब दे दीजिए। तो, तो आत्मा है। कौन है? आत्मा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है देवयाना पंथा किन वित्त अस्ति? देवयाना पंथा किन वित्त अस्ति माने देवता लोग किस पथ पर जाते हैं, माने गति करते हैं? तो सत्येन। किस पथ पर? सत्येन माने सत्य की पथ पर, सत्य के रास्ते पर। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन, उपनिषद काल प्रश्यन्ति, उपनिषद, उपनिषद काना प्रश्यन्ति क्या है सर? उपनिषद कान प्रकट माने उपनिषद जो है क्या प्रकट करता है? तो दर्शन शास्त्र सिद्धांत, दर्शन शास्त्र सिद्धांत। चलिए आगे बढ़ते हैं। बारहवां नंबर क्वेश्चन करा किम जय, किम जय प्राप्नोति, किम जय प्राप्नोति, किम जय प्राप्नोति। तो करा कौन जय प्राप्त करता है? कौन जय का मतलब कौन विजय प्राप्त करता है? तो क्या हो जाएगा सर? जरा जवाब दीजिए। तो सत्य। क्या हो जाएगा? सत्यम मतलब सत्य, सत्य, सत्य जो है जय प्राप्त करता है, उन्हें सत्य की जय होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन करा मंगलम पाठे कति मंत्रा संकल सन्ति, माने मंगलम पाठ में कितने मंत्र संकलित हैं? कितने हैं सर? जरा जवाब दे दीजिए। तो पाँच। कितने हैं? पचा पाँच, पाँच। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चौदह नंबर क्वेश्चन, उपनिषद कस्य महिमो प्रधानतया मित्यते? अर्थात उपनिषद में किसकी महिमा का गीत गाया जाता है, किसकी महिमा का वर्णन किया गया है? जरा जवाब दे दीजिए सर, किसका किया गया है? तब परम पुरुषस्य, परम पुरुष, परम पुरुष से माने परम पुरुष का। चलिए आगे बढ़ते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन, मेगास्थनीज पटना किस समय में आया था? मेगास्थनीज जो था वो पटना किस समय में आया था, किसके काल में आया था, किसके समय आया था? जरा जवाब दे दीजिए सर। तो चंद्रगुप्त मौर्य के समय। किसके समय आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के समय। चलिए आगे बढ़ते हैं। थोड़ा कम दिखाई दे रहा दे रहा होगा, लेकिन आवाज़ पर थोड़ा गौर से सुनिएगा। पाटल पुष्पों की पुतलिका पुतलिका रचना के आधार पर पटना का कौन सा नाम है? पाटल पुष्पों की पुतलिका रचना के आधार पर पटना का कौन सा नाम है? तो क्या है सर, जरा जवाब दे दीजिए। तो क्या है सर? पाटलिपुत्र। क्या है? पाटलिपुत्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन, गांधी सेतु कहाँ स्थित है, कहाँ अवस्थित है? जरा जवाब दे दीजिए। तो पटना में। कहाँ है सर? पटना में। कहाँ है सर? पटना में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन, कर पटना नगर की पालिका कौन थी? पटना नगर की जो पालिका थी वह कौन थी? तो पटन देवी थी। कौन थी सर? पटन देवी। चलिए आगे बढ़ते हैं। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, करा उपनिषदों की संख्या कितनी है? उपनिषदों की जो संख्या है ना वह कितनी है? कितना है सर? जरा जवाब दे दीजिए। उपनिषद की संख्या कितनी है? तो कितना है सर? एक सौ आठ है। कितना है? एक सौ आठ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बीस नंबर क्वेश्चन, आत्मा के गूढ़ रहस्य की किसमें व्याख्या की गई है? आत्मा के किसमें दी गई है सर? जरा जवाब दे दीजिए। तो, तो कठो उपनिषद में। किसमें? कठ उपनिषद, कठ उपनिषद में। चलिए आगे बढ़ते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन, करा सत्य का मुख किस पात्र से ढका है, ढका हुआ है? सत्य का जो मुख है ना वह किस आवरण से या किस पात्र से ढका हुआ है? जरा जवाब दे दिए सर फटाफट इसका। तो हिरणमयन पात्रेन से, हिरणमयन पात्रेन से, अर्थात सोने के पात्र से।
चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बाईस नंबर क्वेश्चन, सत्य का खजाना कहाँ है? सत्य का खजाना जो है ना वो कहाँ है? तो देवलोक में। कहाँ है सर? देवलोक में। चलिए आगे बढ़ते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन, करा मंगलम पाठ कहाँ से संकलित है? मंगलम जो पाठ है ना वो कहाँ से लिया गया है? कहाँ से है सर? जरा जवाब दे दीजिए तो। तो उपनिषद से है। कहाँ से संकलित किया गया है? उपनिषद से। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौबीस नंबर क्वेश्चन, मंगलम पाठ में कितने मंत्र हैं? मंगलम पाठ में कितने मंत्र हैं? कितने हैं सर? जरा जवाब दे दीजिए तो। तो पाँच। कितने हैं? पाँच। कितने हैं सर? पाँच हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि उपनिषद के रचनाकार कौन है? उपनिषद जो है ना उसके रचनाकार कौन हैं? तो महर्षि वेद व्यास हैं सर। कौन है? महर्षि वेद व्यास हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। करा मंगलम पाठ के रचनाकार कौन है? मंगलम पाठ के रचनाकार कौन हैं? तो महर्षि वेद व्यास ही हैं। दोनों का सेम है, महर्षि वेद व्यास ही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, देवलोक का मार्ग किससे प्राप्त होता है? देवलोक का मार्ग किससे प्राप्त होता है सर? जरा जवाब दे दीजिए तो। तो सत्य से। किससे? सत्य से। किससे सर? सत्य से। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, कर अनु अनियान कह, अनु अनियान कह माने अणु से भी छोटा कौन है? अणु से भी छोटा कौन है? कौन है सर? जरा जवाब दे दीजिए तो। तो आत्मा है। कौन है? आत्मा है। चलिए उनतीस नंबर क्वेश्चन, कर पटना का इतिहास कितना वर्ष पुराना है? पटना का जो इतिहास है ना कितना वर्ष पुराना है? तब कितना है सर? जरा जवाब दे दीजिए तो। तो पच्चीस सौ वर्ष। कितना है सर? पच्चीस सौ वर्ष पुराना, पच्चीस सौ वर्ष पुराना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीस नंबर क्वेश्चन, पटना शब्द की किस शब्द से उत्पत्ति हुई है? पटना शब्द किस शब्द से उत्पत्ति हुई है? हुई सर तो पतन से।
चलिए आगे बढ़ते हैं। इकतीस नंबर क्वेश्चन करा पाटलिग्राम कुत्र स्थित स्थित पाटलिग्राम कुत्र स्थित आसीत, मतलब पाटलिग्राम कहाँ स्थित है? पाटलिग्राम कुत्र स्थित अस्ति, सॉरी पाटलिग्राम कुत्र स्थित आसीत, मतलब पाटलिग्राम जो है कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ है सर? तो गंगा स्थिरे, गंगा स्थिरे माने गंगा तट के किनारे। चलिए बत्तीस नंबर आइए। कर पटना इति नाम कस्मात् शब्दा निर्गत, पटना इति नाम कस्मात् शब्दात् निर्गत, मतलब पतन, पटना का नाम जो है किस शब्द से निर्गत हुआ है, माने उत्पन्न हुआ है? तो पतन से। किससे हुआ है? पतन से। चलिए आगे बढ़ते हैं। तैंतीस नंबर क्वेश्चन करा गुरु गोविंदस्य जन्म स्थानम केन नामना प्रसिद्ध अस्ति, मतलब गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान किस नाम से प्रसिद्ध हुआ, किस नाम से प्रसिद्ध हुआ? तो कहाँ है सर? पाटलिपुत्रम, पाटलिपुत्रम। चलिए आगे बढ़ते हैं। कस्य राजधानी नगरम पाटलिपुत्रम अस्ति, माने किसकी राजधानी नगर पाटलिपुत्र है? तो बिहार प्रदेशस्य, बिहार प्रदेशस्य माने बिहार प्रदेश का। चलिए आगे बढ़ते हैं। पैंतीस नंबर क्वेश्चन, चंद्रगुप्त किस वंश का शासक था? चंद्रगुप्त जो था किस वंश का शासक था? वंश का था सर, जरा जवाब दीजिए तो। तो मौर्य वंश का। किसका था? मौर्य वंश का। चलिए आगे बढ़ते हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन, बिहारस्य कस्मिन् नगरे गोलगृहम् अस्ति, मतलब बिहार के किस नगर में गोलगृह माने गोल घर स्थित है? बिहारस्य कस्मिन् नगरे गोलगृहम् अस्ति। तो पाटलिपुत्र नगरे माने पाटलिपुत्र नगर में। किसमें? पाटलिपुत्र नगर में। चलिए आगे बढ़ते हैं। सैंतीस नंबर क्वेश्चन, एस एशिया महादेशस्य दीर्घम सेतु क, एशिया महादेशस्य दीर्घम सेतु क, मतलब एशिया महादेश का दीर्घम मतलब सबसे अधिक सेतु का मतलब पुल कौन है? सबसे लंबा पुल कौन है?
तो गांधी सेतु, गांधी सेतु माने गांधी पुल, गांधी सेतु पुल। चलिए आगे बढ़ते हैं। अड़तीस नंबर क्वेश्चन, अलस कथा के रचयिता कौन है? अलस कथा के रचनाकार कौन है? तो विद्यापति हैं। कौन है सर? विद्यापति। चलिए आगे बढ़ते हैं। उनचालीस नंबर क्वेश्चन, कर अलस कथा पाठ कहाँ से संकलित है? मतलब अलस कथा पाठ जो है कहाँ से लिया गया है? तो पुरुष परीक्षा से। कहाँ से लिया गया है सर? पुरुष परीक्षा से। चलिए चालीस नंबर क्वेश्चन, और यह लास्ट क्वेश्चन है, मैथिली कवि कौन था? मैथिली कवि कौन था? तब विद्यापति थे। कौन थे? विद्यापति जी। कौन थे सर? विद्यापति। यदि आप लोग को यह वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।